सास्री काल बेटा जी, आज जी सी गल करनी है टाइप ऑफ फौर्सिज दी, जी डिभी आले दौले साठे फौर्सिज मिल री हम, वो दो कैटेग्रीय चे मेंली डिवाइड किती जा सकते हम, पैली कैटेग्री है Contact Forces ते दूजी के टेगरी है Non-Contact Forces ये तो पुठा ही साब है दा सब तो पहले देख लिए Contact Forces दा मतलब की है उन जिद्धा वर्ड ही कह रहे है ये देचे Contact होना ज़रूरी है जैसी Force अप्लाई करनी है ता Contact होना ज़रूरी है It is applied by the objects in contact with each other जीड़े Objects contact with होना ओ एफोर्स ला सकते होना उन एदेचे एग्जांपल जड़े होना Muscular Force जड़े असी लंदे है तका देंदे किसीनों Contact ती जुरूरूरत है दूरों ये दा हाथ खरांगे ता चीजा मूव नहीं कर जड़ी है सानू Contact Force लानी पढ़ी फिर Friction Force है ज़तो असी चल दे हाँ साड़े पैरा चे जुते केस जान दे ने वो क्यों किस दे पर या Frictional Force करके फिर तो अद्ड़ा कोई Spring लगा होनदा है जिबें बाए की ती गद्दी चे लगा होनदा है Frictional Force Contact Forces ज़े इननू डिसकस करन तो पहला Non-Contact Forces भी देख लिए Non-Contact Forces दा मतलब है इननू लगण वास्ते Contact होना जरूरी नहीं है It is applied by the object Without Contact जरूरत नहीं है इदा सब तो पहला example Gravity है देखो माला तुसी तरती तेखलोते हो हो तासी केंदे है तरती दी जड़ी Force है थले नू लगरी है उनने तुन पकड़ के रख़या होया है ताहीं तुसी तरती ते खलो सकते हो तुसी जंप मार देंदे हो क्या Contact रहा तरती दा ते ताटा नहीं बट क्या तुसी तरती दी Force तो आजाद होए नहीं होए हले भी तरती तो आनो Force ला रही है तरती अपनी Force Without Contact ला सकती है ता एक ड़ी Force हो गई क्या टाइब Force हो गई एक Non-Contact Force है फिर तुसी मैगनेट देखे होए होने एक मैगनेट रख्या हो यह थे और एतने एक लोहिद पीस है वो खिच के मैगनेट दे कोल आ जानदा है क्या एननों एदिनाल टच करन दी जरूरत है नहीं सर दूरों ही खिच लेंदा है Without Contact ली क्हिच लेंदा है ता ए भी एक तरह दा जेड़ा Magnetic Force है ए भी एक Non-Contact Force है तीजी Electric Force है जो पॉजिटिव नेगिटिव चार्ज है रिपेल कर दे है पॉजिटिव पॉजिटिव नेगिटिव चार्ज अट्रेक्ट कर दा है बट क्या टच करानते ही होंदा है नहीं सर दूरों हो जानदा है Non-Contact Forces जदो surfaces contact कर दे हन एक दूजे नाल मिल दे हन ता सानू दो component मिल सकदे हने थे एक component मिल दा है जेड़ा surfaces ते 90 degree होंदा है या perpendicular होंदा है ते दूजा component मिल सकदा है जेड़ा 0 degree या parallel होंदा है एक example रही समझ दे है देखो इते ए बॉक्स है एदा ए सर्फेस है ए थलड़ा part तो आनू जाहन बुच के दिखा रहे हैं यूकि जदो मैं इस box नू थले रखांगा इनने ही जमीन नाल contact करना है ता ए मेरा surface of box है सता ते थले एक ही है ए अर्थ दा सर्फेस है या जमीन दा सर्फेस है उन जदो राइड साइड दे पिक्चर देखो असी रख देने हैं box नू ता इदना असी फूटो नाल दिखा सकते हैं उन बार बार इदना करके डाइग्राम बना दी जूरत नहीं बर तुसी समझ गए कि इदा ज़ड़ा सर्फेस है ये ते थले touch हो रहे है देखो जदो ए आर्थ ते रख्या होया है तर्ती ते रख्या होया है या desk ते मान लो कोई book है तो उन नू थले नू कोई force खिच दी है उनसा नू पता है कौन है वो वो force of gravitation है force of gravitation है उन questions है फिर जग force लग दी पर यह है थले नू क्यों नहीं जानदा प्या बिटा क्योंकि अर्थ ने एक reaction भी देना है जित्ते action होवे उत्ते reaction भी होंदा है यानि कि इस box नू अर्थ तो इस surface तो एक reaction मिलदा होना है वो असी एद्दा दिखान दे है अच्छा इस surfaces ते किन डिगरी है पता लगा 90 डिगरी ही है ना ये जड़ा reaction निकल गया आया इन्हों सी केंदे है नॉर्मल रियक्शन फोर्स जिन्हों एन नाल देनोट कर दे है हुँ समझ गये केड़ा component सानू मिल गया है सानू मिल गया है वो component आसी दो surfaces touch किते देखो surface A ते दूजा surface touch किता तासी देख्या एक component जिड़ा surfaces जिड़े contact हान ओना ते 90 डिगरी है ग्रेविटीशन देता सानू पता सी इस ता सानू आइडिया नहीं सी ताहुन पहला component सानू मिल चुका है वाट अबाउट दा second component जिड़ा तुसी दस्यासी parallel होंदा है second component उनू भी देख दे हैं देखो जदो आसी A box इस तर्तीदे रख्या होया है जिड़ा तर्तीदा action है उदे वास्ते सानू opposite reaction मिल रहा है जिड़े तर्ती नहीं होंदी ता क्या A reaction मिलना सी विचार करके देखना पर होन जिड़े पासों मैं action करा जिदा मैं इस पास से इस box नो तका मारा तो तौन भी पता है इस जड़े surface न contact दे होन कारण इदर नो force लाण गे हाँ जमीन ते लगेगा इस arrow मैंनो पूरा इथे मनाना चाहिदा है बट फिर भी simplicity वास्ते तसी समझ गे इस direction चर मैंनो reaction मिलना शुरू हो जएगा यह जड़ी force असी कर दी है जड़ी पुठे पास से जारी है इननों असी कहन दे हाँ frictional force या friction force यह क्यों मिल रही है क्योंकि देड़े दूस surfaces हान वो एक दूजे ते रगड़ खा रहे हान ताह करके move हो रहे हान ताह करके यह surfaces ते किने डिगरी है नॉर्मल force ता देखे है ऐसी 90 degree है यह जड़ी friction force है यह किने डिगरी है सर यह ता सता ते ही है यह ता कोई degree बंदी नहीं पी यह ता surfaces ते parallel है यही force जड़ा है या यही component जड़ा है इन्नों असी कह रहे है जीरो टीगरी ते या parallel component और इन्नों ना देता है ऐसी friction force हुँट सारा वीडियो रिवाइस कर लिए जदो भी surface contact चोंगे ते उना ते force लग सकती है ओ जड़ी force कहलाएगी ओ एक contact force कहलाएगी क्योंकि ओ दोनों surfaces contact चाहन जूड़े हो यहाँ ये दे दो component होँगे पहला component जड़ा 90 डिगरी ते होएगा ये दा ना की है normal reaction force denote कर दे हाँ N नाल capital N नाल नों दाल देन दे हाँ धुजी force अपलाई होएगी parallel या 0 डिगरी ते surfaces जड़े contact चाहन ओस तो 0 डिगरी parallel N वसी ना देता है friction force